हेलो गाइस, क्या हाल चाल आप सभी लोगों के। और ये है Minecraft survival series part four. And guys आज इसके अंदर हम लोग बहुत सारी खूब सारी मतलब अलग अलग चीज़ें करेंगे यार। तो पिछले पार्ट्स जो वन टू एंड थ्री था उसके अंदर अपन ने विलेज वगैरह ढूंढा था, farming करी थी, माइनिंग भी करी थी एंड अपन ने स्पॉन पॉइंट जो कि आप इधर की तरफ देख रहे हो माया जाल लिखा था। एंड इसके अलावा अपन ने एक छोटा सा डर्ट का घर भी बनाया था एंड कई सारी बेसिक चीज़ें minecraft की समझी थी, सीखी थी। सो गाइज आज हम स्टार्टिंग करेंगे पार्ट फोर के अंदर सबसे पहले लकड़ी तोड़ने से एंड उसके बाद में हम यहाँ पर एक घर बनाएंगे, हमारा वुडन house बनाएंगे एंड उसके बाद में हम लोग यहाँ पर विलेजर्स को ट्रैप करेंगे एंड और भी बहुत सारी चीजें यार, देखते जाओ वीडियो में आगे से आगे। एंड भाई वो काऊ क्या कर रही है वहाँ पीछे की तरफ? वाह भाई, अबे यहाँ कैसे फंस गई तू? हेलो हेलो, क्या हाल चाल? अबे यहाँ कैसे फंस गई तू? अबे मेरी तरफ क्या देख रही है? ये तो भाई माया जाल के जेब पे बैठ गई भाई। ओके गाइस, सो हम लोग यहाँ पे वर्ल्ड में आ चुके हैं और अगर बात करें तो स्केलेटन बाबा सामने आ गए हैं और भाई इंट्रो करते करते हमें हो गई है रात। तो सबसे पहले तो भाई सो लेते हैं जिससे पहले कि मॉन्स्टर्स अपने नियर बाई हों। सुबह होगी गाइस एंड मैं आ गया हूँ यहाँ पर और अभी फिलहाल मैं घर पे खड़ा हूँ। तो सबसे पहले तो भाई लकड़ी वकड़ी तोड़ के लेके आते हैं, अपना मिशन करते हैं। और यहाँ पर मेरे पास जो है वो खाली एक स्टोन एक्स है और कुछ कचरा पड़ा है, तो वो बाकी का मैं रख देता हूँ चेस्ट में। सो गाइस सबसे पहले मैं आयरन की एक्स बना लेता हूँ भाई, ताकि लकड़ियाँ जल्दी जल्दी टूट जाएंगी अपन से। एंड गाइस मेरे हिसाब से सफिशियंट खाना अपने पास है यहाँ पे। सो गाइज अब चलते हैं किसी जंगल की तरफ। ओके गाइज, तो कहीं ना कहीं अपने को जंगल मिल ही जाएगा, उधर चलते भाई। उधर की तरफ मेरे को जंगल टाइप कुछ दिख रहा है। ओ भाई स्नो वाला बायोम है ना इधर की तरफ, तो तो भाई इधर ही चलते हैं, एक बार थोड़ा सा खाना खा लेते हैं। भाई ये वन पॉइंट नाइनटीन में या एटीन वर्जन में खेलो ना तो भाई ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि आप कहीं भी गिर सकते हो भाई। इसके अंदर पता नहीं कितने सारे मतलब बहुत ही खतरनाक वाले गड्ढे बने हुए होते हैं। सो गाइस मैं इधर की तरफ आ गया हूँ, उधर अपना विलेज रह गया, अपना घर रह गया एंड इधर की तरफ एक छोटा सा जंगल मेरे को दिख रहा है नो बायोम के बगल में। सो गाइस यहाँ पे मेरे को कुछ ट्रीज दिख गए, तो गाइस हम इनको ही तोड़ लेते हैं फटाफट। भाई अपने को बहुत सारी स्टैक्स लकड़ी चाहिए क्योंकि अपन बहुत सारी चीजें करने वाले हैं आज। तो उन सभी चीजों को करने के लिए सीधी सी बात है भैया, लकड़ी तो चाहिए ही चाहिए। मैं हमेशा जब भी ट्री को काटता हूँ तो यार ऊपर चढ़ जाता हूँ, क्योंकि ऊपर से नीचे आने में क्या आसानी रहती है, एकदम फटाफट फटाफट कट जाता है। नहीं तो नीचे खड़े खड़े तोड़ते रहो भाई, टूटता ही नहीं है काफी देर तक। भाई आयरन की एक्स से एकदम फटाफट ट्री टूट रहे हैं भाई। एंड गाइज मुझे एप्पल्स भी मिल गए हैं एंड बारह ओक सैम्पलिंग। तो गाइज यहाँ पे पूरा का पूरा एक जंगल था, बट भाई मैंने सबको काट डाला भाई। सो गाइज यहाँ पे था जंगल और इसमें हो गया मंगल, कुछ नहीं बचा भाई यहाँ पे। सो गाइज अभी मैं घर जाने वाला हूँ भाई। चारों तरफ स्केलेटन्स, क्रीपर्स, ज़ोंबी भर गए हैं भाई इतनी देर में। कोई नहीं, अपन घर के नजदीक आ गए भाई। यहाँ पे भी स्केलेटन्स भरे पड़े हैं। कोई नहीं गाइज, अपन घर आ गए हैं और अभी रात को सो लेते हैं। सो गाइज सुबह हो गई है एंड भाई मर रहे, ज़ोंबी मर रहे हैं, इनको मरने दो पहले। एंड गाइज मैं सोच रहा हूँ कि ये सामने की तरफ जो मतलब हिल टाइप दिख रहा है ना, मैं सोच रहा हूँ कि जितनी भी एक्स्ट्रा सैम्पलिंग्स अपने पास थी ना वो सारी की सारी हम लोग यहाँ लगा देते हैं। वो भाई एक स्टेक सैम्पलिंग मिल गया, ये भी सही है। तो गाइज इन सैम्पलिंग्स को अपन एक काम कर सकते हैं कि यार फ्यूचर में अपने को ज़्यादा दूर नहीं जाना पड़ेगा और अपन यहीं पे ट्रीज को मतलब कटिंग कर लेंगे। तो ये जगह मेरे को एकदम मस्त लग रही है और इधर मतलब पेड़ ही पेड़ हो जाएंगे तो अच्छे भी लगेंगे। सो गाइस जितने भी सैम्पलिंग्स है वो यहीं पे लगा देते। वाह भाई बारिश भी आ गई, ये सही है। अब तो पौधे भी जल्दी बड़े हो जाएंगे बारिश में। थोड़ा सा दूरी रखते हैं यार, हट जा हट जा। गाइज यहाँ पर मैं रैंडमली सैम्पलिंग्स को लगा रहा हूँ क्योंकि यार बस अपने को तो पेड़ चाहिए और थोड़ा सा अच्छा भी लगे। खैर अच्छा तो लगेगा ऑटोमेटिकली जैसे ये बड़े हो जाएंगे। तो गाइज यहाँ पर मैंने रैंडमली खूब सारे मतलब सैम्पलिंग्स लगा दिए हैं। अब चलते भाई घर की तरफ। बारिश बहुत मस्त आ रही है भाई इस वर्ल्ड में। सो गाइज मैं यहाँ पर मायाजाल के स्पॉन की जगह पे आ गया हूँ और यार मुझे यहाँ पर थोड़ा सा चेंजेस करना है। सबसे पहले तो गाइज मैं ये करने वाला हूँ कि यहाँ का जो फ्लोर है ना यार वो बना हुआ नहीं है। सो मैं सबसे पहले यहाँ पर फ्लोर बनाऊंगा एंड then इस मायाजाल को थोड़ा सा मैं चेंज करने वाला हूँ। तो गाइज कुछ एक्स्ट्रा सामान था वो मैं यहाँ पे रखने वाला हूँ और उसके लिए मैं यहाँ पे चेस्ट बना लेता हूँ खूब सारी, क्योंकि भाई यार अपने को सीधा सा सीन ये है कि अपने को चेस्ट ही चेस्ट लगानी है, क्योंकि यार जो एक्स्ट्रा सामान जेब में पड़ा रहता है ना यार वो थोड़ा ठीक भी नहीं लगता, समझ रहे हो। एंड गाइज एक चेस्ट मैं यहाँ पर लगा देता हूँ, बाकी मैंने इन दोनों चेस्टों को बड़ा कर दिया है और फालतू का सामान जितना भी था गाइज वो मैंने अंदर रख दिया है। एंड गाइज अब चलते हैं वहाँ पे स्पॉन पॉइंट पे और कुछ जबरदस्त बनाते हैं भाई। ओके गाइस तो ये यहाँ पर आप चारों तरफ जो देख रहे हो मैंने बेस को फिर से चेंज कर दिया है और चारों तरफ भाई मैंने यहाँ पर बिर्च के ओक लगा दिए हैं, पर बीच में मैं डर्ट भर रहा हूँ। तो चलो यार डर्ट भर देते हैं। यहाँ पे थोड़ी सी जो जगह बची हुई है थोड़ा खाना खा लेता हूँ भाई, हेल्थ एकदम को। अबे अगे भाई मार दिया भाई, rackke was blown up by creeper. Guys तो ये हमारे वर्ल्ड में पहली मौत थी हमारी भाई, हम मर गए। एंड जैसे ही हम लोग रिस्पॉन पे क्लिक करेंगे गाइस तो हमारा जो बेड होता है लास्ट जो बेड भाई टूट गया पूरा, मायाजाल लिखा हुआ है यार। ये भाई क्रीपर से बच के रहना यार गाइस, बहुत ही गंदी चीज है भाई, क्रीपर से हमेशा बच के रहो। तो गाइस मैं आपको बता रहा था कि जो बेड हमारा अगर सेट किया हुआ होता है तो हम उस बेड के ऊपर रिस्पॉन हो जाते हैं, और अगर हमने बेड के ऊपर राइट क्लिक करके रिस्पॉन पॉइंट सेट नहीं किया है तो वर्ल्ड का जो फर्स्ट टाइम स्पॉन पॉइंट उसके ऊपर हम लोग स्पॉन हो जाते हैं। सो गाइस जैसा कि इस वाले वर्ल्ड का स्पॉन तो एकदम लकी था एंड स्पॉन पॉइंट्स भी अलग अलग टाइप के होते हैं यार, कुछ लकी कुछ अनलकी जो भी है। तो अभी आगे बनाते हैं इसको एंड कुछ मेरे दिमाग में चल रहा है तो मैं यहाँ पे डर्ट वगैरह भर देता हूँ बेस पे। तो मिलते हैं गाइस इसके बाद में। और गाइस तो मैंने थोड़ी देर हंटिंग वगैरह की भाई, खूब सारे जानवर मारे एंड आसपास के इलाके को देखा। तो गाइस ये अपना घर है एंड उधर की तरफ मुझे एक विलेज दिखा था एंड गाइस इधर की साइड भी मुझे एक विलेज दिखा था जिधर मेरा मुंह है। तो उन विलेज को तो बाद में अपन देखेंगे। भाई ये कौन आ गया भाई। <laughs> एंड गाइस यहाँ पे अपन बिल्डअप कर ही रहे थे तो भाई ये बंदा आ गया, इसको कहते हैं गाइस वांडरिंग ट्रेडर। तो गाइस ये एमरल्ड के बदले अपने को डिफरेंट डिफरेंट चीजें देता है, ये अलग अलग हो सकती हैं हर बार। एंड गाइस इसके पास दो लामा होता है, शायद ये लामा पे ही माल लाद के ले जाता है भाई इधर से उधर। तो अगर आप इन लामाओं को छेड़ोगे या मारोगे तो भाई थूकते हैं भाई बहुत बुरा। ओके तो ये वांडरिंग ट्रेडर है, आ, आ, इसकी आवाज बहुत मस्त है भाई। स्टार्टिंग में जब हम लोग खेला करते थे तो भाई इसकी आवाज बहुत मस्त लगती थी। तो गाइस मैंने खूब सारा फूड बना लिया है एंड उसके बाद में हम लोग इस माया जाल को पूरी तरीके से चेंज करने वाले हैं। एंड गाइस एक चीज मैं और चेंज करने वाला हूँ यार, ये जो माया जाल है ना ये उधर की तरफ से लिखा हुआ है, मतलब अगर कोई इधर की तरफ से इसको देखेगा तो ये यूं माया जाल लिखा हुआ है। सो मैंने ये डिसाइड किया है कि उसको उधर की तरफ की बजाय हम लोग थोड़ा चेंज करेंगे एंड एम उस साइड में होगा एंड एल इधर की तरफ, यानी इसको थोड़ा चेंज करेंगे। सो गाइस अब भी दिखाता हूं मैं आपको कि मैंने क्या बनाया। सो गाइज मैंने फाइनली ओक प्लैंक्स का यूज लेकर के इसको बना दिया है। ये है हमारा मायाजाल एंड इस बार इसका मुंह थोड़ा इधर की तरफ कर दिया है, तो भाई एकदम मस्त लग रहा है, जबरदस्त लग रहा है। एंड गाइज अब ये हमारा काम सेकंड वाला कंप्लीट हो गया, बट अभी एक खास चीज अपन देखने वाले हैं। सो गाइज हमें कोल नहीं मिलता है एंड कोल माइनिंग करना पड़ता है, बट अपने पास एक ट्रिक और है जिससे अपन कोल बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने नीचे लोग रखी एंड ऊपर भी लोग रख दूंगा, कोई सी भी आप रख सकते हो। सो गाइज फर्नेस में रखने के बाद आप यहाँ पे देख रहे हो चार कोल यहाँ पे बन गया भाई। तो ये चार कोल का आप यूज लेकर के कोई भी चीज बना सकते हो, जैसे कि आप यहाँ पे टॉर्चेज बना सकते हो। ये देखो गाइज अपने पास खूब सारी टॉर्चेज आ गई एंड मैं यहाँ पे और खूब सारे चारकोल्स ले लेता हूँ। एंड गाइज मैं इन सब की टॉर्च बना लेता हूँ, क्योंकि यार टॉर्च का मैं कुछ यूज लेने वाला हूँ, वो मैं आपको बता देता हूँ भाई। सबसे पहले तो इसको बंद करते हैं और चलते हैं सीधे अपने स्पॉन पॉइंट पे। एंड गाइज यहाँ पे बहुत सारे क्रीपर्स आते हैं यार, जैसा कि आपने देखा था मैं मर गया था। तो मैं सोच रहा हूँ कि स्पॉन पॉइंट को थोड़ा सजा देते हैं और उसके ऊपर पूरे के ऊपर अपन टॉर्चेज लगा देते हैं चारों तरफ, जो भी अपन ने बाउंड्री बनाई थी। ओके गाइज तो मैंने यहाँ पे टॉर्च सब जगह लगा दी है एंड देख रहे हो भाई माया जाल एकदम टॉर्च के साथ में कितना शानदार लग रहा है भाई। एंड कुछ टॉर्चेज हम लोग यहाँ पे भी लगा देते हैं भाई, बहुत ज्यादा यहाँ पे ज़ॉम्बी स्पॉन हो रहे हैं एंड यहाँ पे बहुत कुछ। And guys oh my god सामने की तरफ आप देख रहे हो भाई अपना पूरा का पूरा जंगल बन करके रेडी हो गया है। तो भाई क्या मजा आ रहा है भाई, एकदम शानदार लग रहा है भाई, ये व्यू एकदम मस्त लग रहा है। इधर की तरफ अपना घर हो गया एंड इधर की तरफ ये पूरा का पूरा जंगल बन गया। एक टॉर्च यहाँ पे भी लगा देते हैं। एंड गाइस सबसे पहले हम लोग अपने घर को थोड़ा नया बनाएंगे भाई, तो मैं इसको तोड़ देता हूँ भाई। सबसे पहले बाहर की तरफ जो डर्ट वर्ट का बनाया हुआ था उसको, अभी तो दिन है कोई ज़ॉम्बी वोम्बी आएंगे भी नहीं, तो जल्दी से तोड़ के वापस बना लेते हैं इसको। तो गाइज मैं यहाँ पे अभी घर बनाने वाला हूँ, लेकिन यार अभी मैं सोच रहा हूँ कि यार सिंगल फ्लोर का ही मैं बनाऊँ, तो उसके बाद में अपन उसको डबल फ्लोर कर देंगे। तो गाइज सबसे पहले यहाँ पे जमीन खोद लेते हैं भाई, कितनी दूरी में अपन बनाने वाले हैं। तो गाइज मेरे हिसाब से यार इतनी दूरी काफ़ी होगी, तो इतनी सारी जगह में अपन बहुत कुछ कर सकते हैं। तो सबसे पहले यार अपन डायरेक्ट प्लैंक्स को नहीं लगाएंगे, और प्लैंक्स को अपन क्राफ्टिंग टेबल में रख के भाई अपन बनाने वाले हैं ओक स्लैब्स। और स्लैब्स जो हैं यार अपने मतलब संख्या में भी ज़्यादा बन जाएंगे एंड दूसरी ये भी है कि भाई अपने को जल्दी काम हो जाएगा, ज़्यादा और ज़्यादा अपने को ट्रीज काटने नहीं पड़ेंगे। तो गाइज सबसे पहले मैं इसका बेस बना देता हूँ। तो गाइज यहाँ पर बेस बन करके हो गया है रेडी। देख रहे हो भाई कितना मस्त लग रहा है भाई, एकदम चकाचक बूम बूम। अब गाइज बाकी का घर बनाते हैं। यहाँ पे इसकी हाइट मैं फोर रखूंगा यहाँ पे।
तो गाइस मेरी लकड़ियां फिर से खत्म हो गई, लेकिन भाई अपन ने जो जंगल यहाँ पर लगाया था ना भाई, उसका बहुत फायदा मिल गया अपने को। एकदम नजदीक, कहीं ज्यादा दूर जाने की भी जरूरत नहीं है। एंड एंड गाइस जितनी देर अपन दूसरे काम करते हैं उतनी देर में ये ट्रीज बन करके रेडी हो जाता है, तो अपन आराम से मतलब यार ट्रीज कट करके लोग इकट्ठी कर सकते हैं। तो गाइस मैंने लकड़ियां तोड़ ली हैं भाई, और देख रहे हो पूरे के पूरे जंगल को फिर से उजाड़ दिया मैंने भाई। एंड ये हमारा बेस बन करके तैयार हो जाएगा अभी इस घर का, तो इसको कंप्लीट करते हैं अपन। तो गाइज अभी मैं घर की दीवारें बना रहा हूँ एंड मैं सोच रहा हूँ यार चारों तरफ मतलब दो दो डोर लगाने की जगह छोड़ दूँ। सो गाइज हमारा घर बन गया है और अभी हमें छत बनानी है। तो यार सीधी सी बात है, छत हम लोग मतलब स्लैब्स का यूज लेके ही बनाएंगे, प्लैंक्स को तो ख़राब नहीं करेंगे। एंड गाइज घर के ऊपर जाने के लिए यार हम लोग सीढ़ियां बना लेते हैं। तो गाइज हम लोग यहाँ पे स्टेयर्स लिख करके सर्च करेंगे तो यहाँ पे भाई सीढ़ियां आ गई, क्योंकि यार अपने को बार बार ऊपर नीचे किसी ना किसी काम से तो जाना ही पड़ेगा। एंड वैसे भी चलो अभी भी मुझे छत बनाने के लिए ऊपर जाना पड़ रहा है, तो यार सीढ़ियाँ तो चाहिए ही चाहिए। तो मैं यहाँ पे ज़्यादा तो नहीं बट कुछ सीढ़ियाँ बना लेता हूँ। तो गाइज मैं सोच रहा हूँ कि ये वाला जो कॉर्नर है ना जिसके पीछे अपना मायाजाल नाम लिखा हुआ है, वहीं पर अपन सीढ़ियाँ बनाएंगे। सो गाइज ये बन करके हो गई हमारी सीढ़ियाँ तैयार। बट यार भाई ये छत बीच में आएगी तो अपने को इतना तो तोड़ना ही पड़ेगा। ओके गाइज एक बार इन सीढ़ियों को नॉर्मली बना देते हैं, बाद में इनको थोड़ा मॉडिफाई करेंगे। तो गाइज हमारी छत यहाँ पर बन करके हो गई है कंप्लीट। एंड ऊपर वाले फ्लोर को यार अपन बाद में ही देखेंगे, बट यार यहाँ पे कुछ कुछ जगह जो रह गई ना उनको थोड़ा डिजाइन देने के लिए अपन एक एक लोग लगा देता हूँ मैं यहाँ पे। एंड गाइज ये देखो हमारा घर, कमरा नहीं घर है ये, इसको और डिजाइन देंगे अभी अपन। सो गाइज अभी गेट बना लेते हैं एंड हमें टोटल आठ गेट चाहिए भाई। तो गाइज यहाँ पर टोटल दस गेट ही बनेंगे भाई, क्योंकि और कोई ऑप्शन ही नहीं है। तो गाइज मैं सोच रहा हूँ यार गेट्स को बाहर से लगाऊं ताकि थोड़े बढ़िया लगे। तो ये देख रहे हो भाई अपना घर बन गया, मस्त लग रहा है यार मेरे को तो। तो गाइस गेट मैंने लगा दिया, बट यार कुछ चीज़ों की प्रॉब्लम हो गई, जैसे कि यार गेट के ऊपर खाली जगह रह गई कहीं कहीं पे, तो इनको भर देते हैं पहले, ये लो। एंड एक फ्रंट की तरफ भी रह गई। सो भाई अंदर की तरफ थोड़ी सी लाइट वाइट करनी पड़ेगी अपने को, क्योंकि यार बहुत ज़्यादा अंधेरा हो रखा है। हर गेट के पास लगा देते हैं दो दो टॉर्च। सो गाइस सबसे पहले अपन बेड लगा देते हैं यहाँ पे कि कौन सी मस्त वाली जगह लगेगी। मुझे यार ये वाली जगह एकदम मस्त लग रही है, तो मैं इधर की तरफ ही लगा देता हूँ बेड। एंड रिस्पॉन पॉइंट मैंने सेट कर दिया है और बाकी ये जो भी चीजें देख रहे हो इन सबको चेंज करेंगे। बट यार देखो इस घर के अंदर एक प्रॉब्लम है, बाहर से भी अंदर सब कुछ दिखाई दे रहा है, मतलब बाहर से घर दिखाई दे रहा है पूरा, बट यार अंदर जाते ही बाहर की दुनिया you know मतलब कट गई यार। तो चलो यार इसके लिए अपन शीशे बनाएंगे यानी ग्लासेस, और ग्लासेस के लिए अपन चलने वाले हैं भाई नदिया किनारे, जहाँ पे मिलता है अपने को क्या, सैंड। एंड सैंड को गाइज अपन फर्नेस में डाल के एंड फिर उससे बना लेंगे भाई ग्लास। टूट जाओ भाई, सैंड बहुत फास्ट टूटती है एकदम धड़ाधड़ धड़ाधड़।
तो गाइज यहाँ पे मैं दो स्टैक सैंड इकट्ठी करने वाला हूँ भाई, जितना टाइम लगेगा लग जाएगा, लेकिन अच्छे से मतलब सैंड इकट्ठी करके ही जाऊंगा भाई। तो गाइज यहाँ पे मेरे पास दो स्टैक सैंड इकट्ठी हो गई है एंड रात भी हो गई भाई, तो घर पे चलते। देखो यार अब की बार मस्त लग रहा है एकदम, माया जाल एकदम रात में चमका हुआ लग रहा है एकदम जबरदस्त भाई। आवाज आने लगी ज़ोंबियों की यार, भागो क्रीपर ना आ जाए भाई, पूरा घर फोड़ देता है। वाह क्या मस्त लग रहा है माया जाल गाइज। एंड ये अपना घर पहला आ, मेरा मतलब सेकंड घर है, लेकिन लकड़ी का पहला घर है। तो पहले तो सो जाते हैं भाई, बाकी सारी चीजें बाद में करेंगे, वरना गाइस कोई क्रीपर आ गया ना भाई। देखो यार सर्वर में अपन जब भी खेलते हैं तो यार कोई प्रॉब्लम नहीं आती, क्योंकि वहां पे क्रीपर्स अगर फट भी जाए तो घर वगैरह टूटता नहीं है। बट यार जब भी अपन अकेले survival में खेलते हैं तो यार भाई मतलब गया, जैसे क्रीपर फटा आसपास का जितना भी स्ट्रक्चर है वो पूरा टिल्ली। सो गाइस ग्लासेस बनाने के लिए सबसे पहले हमें सैंड रखनी होती है ऊपर, एंड नीचे आप कोई भी चीज रख सकते हो जो जले, मतलब समझ रहे हो मेन बात वही है। वो चाहे तो अगर आपके पास कोल हो तो कोल रख दो या फिर कोई भी दूसरी चीज। तो फिलहाल मैंने यहाँ पर रख दिए हैं लकड़ियां, और देखो यहाँ पे ये ये बन गया गाइस ग्लास। तो गाइस यहाँ पे देखो मैं अभी आपको ग्लास लगा के दिखाता हूँ किसी भी एक जगह पे, बट यार इस ग्लास को मैं अभी तोड़ूंगा वापस तो मुझे मिलेगा नहीं, ये चीज का ध्यान रखना। ये देखो गाइस क्या बात है भाई, एकदम मस्त लग रहा है, एकदम मस्त लग रहा है। अभी देखो गाइस मैं और ग्लासेस लेता हूँ एंड then आपको यहाँ पर ये खिड़की बना देता हूँ मैं तोड़ के। और अभी देखो यहाँ पे मैं ग्लास लगा दिया, बट मैं इसको किसी भी तरीके से तोड़ूंगा ना, चाहे वो मतलब पिकेक्स भी हो, बट वो टूटने के बाद मिलेगा नहीं भाई। देखो मेरे पास कोई ग्लास नहीं है एंड बाहर की तरफ भी जाके देख लेते हैं, कोई ग्लास नहीं है। तो गाइस ग्लास को वापस लेने का तरीका होता है, आपको एक इंचांटमेंट लगानी पड़ती है एंड उस इंचांटमेंट का नाम है गाइस सिल्क टच। तो सिल्क टच जब आपके मतलब लगी हुई हो ना पिकेक्स में, तो गाइस आपको मतलब वो वापस मिल जाता है एक तरीके से। जो भी आप ब्लॉक तोड़ते हो वो आ, मतलब बर्फ बर्फ से भी रिलेटेड होता है, आइस ब्लॉक्स वगैरह सभी कुछ। अबे भाई मैंने पिकेक्स से तोड़ डाला इसको। सो गाइस मैं तो यहाँ पे एक बार दीवारों पे जब तक अपने ग्लासेस बने तो मैं यहाँ पे तोड़ देता हूँ इनको और खिड़की की जगह बना लेता हूँ भाई। दो मैंने यहाँ पे तोड़ दिए। सो गाइज मैंने यहाँ पर ग्लासेज वगैरह लगा करके भाई खिड़कियाँ बना दी हैं एंड जैसा आप देख रहे हो पीछे की तरफ सीढ़ियों के नीचे भी है भाई एंड इधर से अपना माया जाल भी दिखाई दे रहा है बाहर की तरफ एंड ये फ्रंट की तरफ भी ग्लासेस लगा दिए हैं। एंड गाइज ये हमारा घर का फ्रंट व्यू है भाई, मस्त लग रही है एकदम ग्लासेस वगैरह और इधर की तरफ खेती वगैरह हो गई। तो गाइज एपिसोड फोर को हम लोग यहीं पर रोक रहे हैं भाई, क्योंकि यहाँ पे मेरे साथ कुछ ऐसा कांड हो गया जिसकी वजह से मतलब यार आधा एक घंटे तक मुझे बहुत मशक्कत करनी पड़ी भयंकर एंड बहुत बड़ी भाई मार पड़ी मेरे को भाई यार, मतलब बहुत ही तगड़ा कांड हो गया यार, मतलब मैंने सोचा भी नहीं था, मतलब एक्सीडेंटली मेरे से ऐसा कांड हो गया वर्ल्ड में जो मतलब किसी को नहीं करना चाहिए भाई यार। आप मतलब वो गलती कभी भी मत करना अपने वर्ल्ड में भाई, बहुत खतरनाक है, उसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम्स में फंस गया मैं एंड पूरा लोचा हो गया भाई। तो यार उस जो भी गलती मैंने करी या जो भी कांड मैंने करा भाई, वो हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे, एपिसोड फाइव में। सो गाइस इस वाले एपिसोड को हम लोग यहीं तक रोक रहे हैं एंड इसके बाद में जो मेरे साथ कांड हुआ, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, वो मैं आपको नेक्स्ट एपिसोड फाइव में दिखाऊंगा भाई survival series part five. And guys अगर अभी तक आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं सो यार guys thank you so much. वो रहा हमारा मायाजाल, काफी कुछ चीजें अपन ने बनाई है अपन ने अपने घर को भी अपग्रेड कर दिया है। तो guys love you so much, thank you so much. Like कर दो, सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दो यार, आपका सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। survival पार्ट फाइव में मिलते हैं, जब तक और वीडियोज एक्सप्लोर करते रहो। Bye bye.